खासकर students के लिए आपको ये जरूर ध्यान रखना है जो भी loans आप ले रहे हैं वो आपको payment करनी होती है आपको उसकी repayment करनी होती है और इसके उपर कुछ ना कुछ ब्याज लगता ही लगता है ऐसा नहीं है इसके ब्याज लगे यहाँ पर इमें चोटा सा screenshot भी लगा दूँग जिसमें कि बताया गया है यह current है कि लगबग 6% से लेके हमारे 13-14% तक आपको pay करना पड़ता है interest और जब आप अपनी education ले रहे होते हैं उस समय आपको कुछ नहीं pay करना होता पर उस समय भी जो भी interest है जो भी व्याज है आपके उस particular पैसे के उपर लग रहा होता है और हम लोग सोचते हैं कि अगर मैंने education loan ले लिया और मैं बाद में नौकरी करके इस loan को पूरा कर दूँगा जो 6-7 या 8 लाक का है या जो भी आपके पास कुछ amount है एक तो यहाँ पे आप interest पे कर रहे होते हैं दूसरा कई सारी processing fees होती है जो कि आपको वो भी पे करनी होती है य जाकि बाद में कोई भी गडबर ना हो इसके बाद अगर आप कोई loan नहीं पे कर पाते हैं तो कहीं ना कहीं से आपको पे करना ही पड़ता है चाहे फिर आपकी माबाप कोई भी पे करें और वहीं अगर आप सोच रहे हो कि मैं hotel management की degree करके 3 साल की degree करके या कोई एक डेल साल क सारे उस loan को pay करने में ही चले जाते हैं अब यहां पर मैं आपको ये भी बोलना चाहूंगा अगर आप एक अच्छे college से भी pass out हो रहे हैं एक अच्छे college में भी admission ले रहे हैं अगर आप कहीं पर कौमी 3 जा रहे हो तो आपको भी वही salary मिलेगी जो एक degree के वाले बच्चे को मिली है या एक खराप college वाले बच्चे को मिली है क्योंकि वहां पर बात हो रही है उसके skills की अगर उसके skills आप से ज़्यादा अच्छे हैं तो उसको ही नौकरी मिलेगी आपको नौकरी नहीं मिलेगी कोई भी ऐसा ऐसे दावे नहीं कर सकता कि इस college से pass out होने के बाद यहां पर आपको या हम आपको कोई अच्छी job दिला देंग और दूसरा हमारी जो industry वह इतनी ज़्यादा fluctuate करती है इतनी ज़्यादा तेजी से बदलती है कि कोई भी chef या कोई भी काम करने वाला कहीं पर भी एक डेट या दो साल से काम नहीं करता है तो वहीं आप सोचते हो कि मैंने इस college में मैं इतनी fees पे कर दूँगा और उसके बाद मुझे यहां पर नौकरी इस brand में नौकरी मिल जाएगी तो मैं loan पे कर दूँगा तो वो भी आप गलत सोच रहे हैं ऐसा भी नहीं होता है